ताशनगरी आगरा में अधिकांज जगाओ पर आवारा गोवंश की रोक्ठाम के लिए आगरा नगर निगाम लगातार काम करे ही है आपको बता दे कि नगर निगम द्वारा कैटलिक कैचर की चार टीम गठित की गई है जो की अलग-अलग जगा पर जाकर आवारा गौवंश को पकड़ कर गौशाला में शनरक्षित कर रही है ताशनगरी आगर में आवारा गौवंश अधित्तम जगाव पर देखने को मिल जाते हैं जिनसे आमजनमानस को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कई बार तो आमजनमानस की जान पर भी बनाती है उनको हर समय खत्रा रहता है कि आवारा गौवंश उन पर हमला ना कर दे उसी कड़ी में जब पशू चिकिस्तक अधिकारी अजे कुमार यादर से बात की गए तो उन्होंने बताया कि आगर नगर निगम की कैटल कशन की टीम लगातार काम कर रही है नगर निगम द्वारा चार टीमें गठित की गए है जो सुबा पांच बजे से रात बारा बजे तक कारे करती है पशू चिकिस्तक अधिकारी अजे कुमार द्वारा बताया गया कि चारों टीमों को अलग-अलग टार्गिट दिया गया है कुछ तो आवारा बंशो को पकड़ती है और कुछ केवल नंदियों को और उन्हें पकड़ कर गोशालाओं में संरक्षित कराने का कारे करती है आज़ा नगर निगम की केटल केटिंग की टीम सुबह पांस बें से लेकर रात को बारावी तक कार करती है इसमें चार टीमें अलग-अलग एरिये में जाती है और वहां से हर टीम को अलग-अलग टागेट दिया गया है जैसे कुछ टीमें हैं वो आवारा गायों को पकड़ती हैं और कुछ टीमें हो केवल नंदियों को पकड़ती है तो इस प्रिकार नगर निगम लगातार आवारा गोवन्सों को चूटी हुए जानवरों को पकड़ की गोसाराओं में जाकर सनस्कित करा रहा है